नमस्कार, मैं हूं खुशबू और Boldsky में आप सभी का स्वागत है। गर्भावस्था में बहुत कुछ खाने की क्रेविंग होती रहती है। कभी-कभी तो किसी चीज़ को खाने की क्रेविंग इतनी ज़्यादा होने लगती है कि मन करता है बस अभी मिल जाए। प्रेगनेंसी के दौरान ज़्यादातर महिलाओं को खट्टा खाने का मन करता है। कभी आपने सोचा है कि आखिर क्यों महिलाओं को प्रेगनेंसी के दौरान खट्टा खाने का मन करता है? आपको बताते हैं क्यों महिलाओं को खट्टा खाने का मन करता है और क्या है इसके पीछे की वजह। गर्भावस्था में कभी-कभी कुछ खास खाने का मन करता है। ये सब कुछ हार्मोन्स में होने वाले बदलाव की वजह से होता है। ज़्यादातर महिलाओं को इन दिनों में खट्टा खाने का मन करता है। अचार से लेकर महिलाओं में इमली खाने की क्रेविंग होने लगती है। दरअसल ये क्रेविंग गर्भावस्था में लो सोडियम की वजह से होती है। कई बार महिलाओं को कच्ची कैरी की खुशबू खूब आकर्षित करती है। खट्टी चीजें जैसे नींबू, कच्चा आम, आंवला या अचार गर्भवती महिला की प्रतिरक्षा प्रणाली को मजबूत करती हैं। गाजर के बने अचार में विटामिन, कैल्शियम, आयरन, पोटेशियम और कई तरह के अन्य पोषक तत्व खूब होते हैं जो गर्भवती के इम्यून सिस्टम को मजबूत बनाते हैं। लेकिन कोशिश करें कि जब अचार चटनी की क्रेविंग अचानक से होने लगे तो इसका सेवन ज्यादा ना करें। कोशिश करें कि बाजार के अचार के बजाय घर पर बने अचार का ही सेवन करें। प्रेगनेंसी के दौरान शिशु और बच्चे के विकास के लिए मां के शरीर में पोटेशियम, सोडियम जैसे खनिज तत्वों का बैलेंस बना रहना बहुत ज़रूरी होता है। अचार का सेवन इस दौरान शरीर में खनिज तत्वों का बैलेंस बनाए रखने में मदद करता है और साथ ही अचार में कई तरह के मसाले पड़ते हैं जो गैस की समस्या को भी दूर करते हैं। अचार में मौजूद बैक्टीरिया गर्भवती की आंत में पहुंचकर गुड बैक्टीरिया को बढ़ाने में मदद करता है। इससे पाचन क्रिया बेहतर होती है, खाना जल्दी और आसानी से पचता है और अपच व जलन की शिकायत दूर हो जाती है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। इसी तरह की अन्य जानकारियों के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ।